वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
जय हिंद everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट 11 अक्टूबर है और अगर आपको ये पेड ग्रुप को ज्वाइन करना है तो ये है हमारे दिए गए नंबर्स, इस पे आप कॉल करो और अपनी सारी जानकारी ले सकते हो। उसी के साथ साथ आपके ये है टेलीग्राम चैनल भी, उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। ये है हमारे आज के आर्टिकल। आप सभी लोग जानते हैं कि अभी बहुत न्यूज में चल रहा है कि हमास का जो है वो अटैक हुआ है इजराइल, इंडिया का स्टैंड उस पर क्या रहा उसको पूरा समझेंगे। दूसरा, अभी एक नई ये खबर आई है कि जो हमारे एग्जामिनेशन बोर्ड है उसकी तरफ से ये न्यूज आया है कि स्टूडेंट्स जो है वो बोर्ड एग्जाम एक बार देना है या साल में दो बार देना, उसको चूज कर सकते हैं। डिजिटल इंडिया, प्लास्टिक पॉल्यूशन के ऊपर बात करेंगे। उसके बाद एशिया के जो हैं उनका वाइल्ड डॉग और टाइगर कैसे रह सकते हैं, और साथ ही साथ फिर देखेंगे क्लाइमेट चेंज की वजह से जो एम्फीबियंस होते हैं उन पे क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो सबसे पहला हम लोगों का जो आर्टिकल है वो ये कहता है, सबसे पहले देख लेते हैं इसको, एक मिनट रुकेंगे। हाँ भाई, आप सभी लोग जानते हैं हमास का अटैक जो है वो 7 अक्टूबर 2023 को इजराइल पर एक बहुत बड़ा हमला जो है वो शुरू किया था। असल में गाजा और इजराइल की जो सीमा है, गाजा स्ट्रिप कहते हैं उसको, उस पूरी ट्रीटी का एक उल्लंघन, उल्लंघन मतलब कि वहां पर उसमें एक वायलेशन जो है वो किया गया है, जिसकी वजह से जो आसपास के जो वहां के एरिया है उसमें ये अटैक जो है वो होना शुरू हुआ है। तो बेसिक बात जो है यहाँ पर हमास और इजराइल इनके वर्सेस की सिचुएशन चल रही है। अब ये सिचुएशन क्या है, असल में हुआ क्या था, ऐसा क्या था, ये थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे पहले समझ लेते हैं। पहले हम इस कॉन्फ्लिक्ट को समझने की कोशिश करते हैं। असल में ये कॉन्फ्लिक्ट को आप यहाँ से पढ़ सकते हो। यहाँ पे देखेंगे नाइनटीन सेंचुरी में यहूदी जो समुदाय है वो वहां, वो उस एरिया के जियोनी आंदोलन जो है वहां पर वो उसमें इन्वॉल्व था, क्योंकि यूरोप में यहूदी विरोध जो है वो काफी बढ़ता जा रहा था। और वहां पे जो एक फिलिस्तीन है या फलस्तीन है जो कि, अ, वहां पे एक यहूदी राज्य की स्थापना जो है वो बात करनी की जा रही थी कि हम लोग यहाँ पर जो है वो एक बनाएंगे। वर्ल्ड वॉर वन जब हुआ तो ब्रिटिश की गवर्नमेंट ने एक बेलफोर डिक्लेरेशन यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था। बेलफोर डिक्लेरेशन नाम जाना जाता है, उसका क्वेश्चन आता है बेलफोर डिक्लेरेशन किससे जुड़ा हुआ है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, ये जो है वर्ल्ड वॉर वन के समय यहाँ से जुड़ा हुआ है। सीधा सवाल पूछा जा सकता है इसके ऊपर, ठीक है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन जो है वो यूपीएससी के भी फेवरेट रहते हैं, ये यूपीएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपको पूरी की पूरी स्टोरी एक बैकग्राउंड के साथ में पता होनी चाहिए कि असल में हुआ क्या था, मतलब ऐसा पहला पहले ऐसा हुआ क्या था, हिस्ट्री के क्या यहाँ पे चीजें जो है वो चल रही हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर वर्ल्ड वॉर वन में ये जो एक डिक्लेरेशन साइन किया गया था, यहूदी लोगों के लिए एक अलग से राष्ट्रीय घर बनाने की बात की थी फलस्तीन में, ठीक है, ये बेलफोर डिक्लेरेशन जारी होगी। अब इसी की वजह से वहां पर एक नया जो है वो उबार या कह लो एक गुस्सा लोगों के बीच में जारी जारू जारी होना शुरू हुआ है। अब इससे हुआ क्या है, ये सब चीजें जो है बेलफोर डिक्लेरेशन से शुरू हुआ, वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ और फिर क्या हुआ, ब्रिटेन ने ये जारी कर दिया कि जो फलस्तीन है उस पर शासन करने का अधिकार जो है ब्रिटेन को मिल गया, ठीक है। जो लीग ऑफ नेशंस थी ना पहले वर्ल्ड वॉर वन में, पता है ना ये बात, वर्ल्ड वॉर वन के समय लीग ऑफ नेशन बनाई गई थी, वर्ल्ड वॉर टू के समय लीग ऑफ नेशन को हटा करके यूनाइटेड नेशन की स्थापना की गई थी। तो हुआ क्या, यहूदी जो अप्रवासी थे उनके अरब समुदायों के साथ तनाव में काफी वृद्धि होने लग गई थी। जो वहां पे जो आए थे बाहर से, वहां पे ऑलरेडी जो अरब समुदाय रहता था उनके बीच में प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई। तो यूनाइटेड नेशन ने क्या किया कि एक काम करते हैं, यहूदी और अरब की आपस में प्रॉब्लम हो रही है तो सेपरेट कर देते हैं। जैसे अपने इंडिया में आप हमारा हिंदुस्तान जो है यहाँ पे पाकिस्तान अलग हुआ क्योंकि हिंदू मुस्लिम का प्रॉब्लम चल रहा था, ऐसे वहां पे यहूदी और अरब का प्रॉब्लम हुआ। तो यूनाइटेड नेशन ने 1947 में ये एक प्रस्ताव रखा कि क्या करो आप लोग, क्या कर लो यहाँ पर कि विभाजन कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर फलस्तीन के लिए एक अलग विभाजन जो है करने की बात कर दी कि जूइश और अरब अलग अलग हो जाओ, ठीक है। तो ये सपोर्ट जो है जूइश ने काफी अच्छा किया, लेकिन अरब ये चीज मानने में नहीं थे। इसकी वजह से फलस्तीन का वॉर होता है 1947 से 49 तक। ये था पहले की हिस्ट्री। अब ये सब ठीक है हुआ। अब इसके कुछ समय बाद इजराइल की स्थापना होती है। इजराइल की स्थापना 1948 में हो जाती है। तो उसकी वजह से जो बाकी आसपास की और कंट्रीज हैं जैसे कि इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया, ये सब भी कंट्री में आके हिस्सा लेना शुरू कर देती, जिसकी वजह से अरब और इसराइलियों के बीच में एक वॉर होना शुरू हो गया, ठीक है। तो अब इजराइल जो है वो और ज्यादा बड़ा स्टेट के रूप में स्थापित होकर के उस समय आया। इजराइल काफी बड़ा रीजन के रूप में देखने को मिला इन सब के बाद। और फिर यहाँ पे फलस्तीन की एक लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन थी, उसके हेड थे यासीर अराफत। वो यहाँ पर फलस्तीन का जो है बढ़ाने में, इसराइल को खत्म करने में काफी हेल्प करे। उसके बाद बहुत सारे और एकॉर्ड्स, एकॉर्ड मतलब अग्रीमेंट्स वगैरह साइन हुए ताकि जो यहूदी और ये प्रॉब्लम चल रही है इनको सॉल्व किया जा सके। उसके लिए काफी सारे इनिशिएटिव्स यहाँ पर लेके आए, डू टू स्टेट का सॉल्यूशन निकाला गया यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब जो है स्टार्टिंग से काफी समय से ये प्रॉब्लम जो है वो चलती आ रही थी और फिर इस कॉन्फ्लिक्ट को यहाँ पर मतलब निकाल के लाया गया। फिर इजरायली पीपल जो है वो एक एरिया है वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम, वहां पे जाके बसने लग गए। तो वहां पे फलस्तीनियों को दिक्कत होनी शुरू हुई कि ये सब समस्याएं तो बहुत ज्यादा होने लग जाएंगी अगर ऐसा कुछ हुआ तो, मतलब वो और ज्यादा एक्सपैंड करने लग जाएंगे खुद को। तो जेरूसलम जो है वो प्रॉपरली, जेरूसलम की जो है वो एक विवादित जेरूसलम जगह जो है, क्योंकि इसराइली और फलस्तीन दोनों उसको अपनी कैपिटल बनाते हैं, ठीक है। तो ये सब प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिली। जेरूसलम के, येरूसलम भी कहते हैं कई बार इसको, जेरूसलम भी पढ़ सकते हो, ठीक है भाई। तो इस तरीके से ये डिमांड होनी शुरू हुई और फलस्तीन की ये डिमांड है कि इसराइल जो है अपनी लाइन से पीछे हट जाए और फलस्तीन स्टेट वेस्ट वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप के अराउंड जो है वो बनाने की इजाजत दे हमें और हमें कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना करे इस पर, ठीक है। तो ये सब जो है एक तरीके से पीस टॉक्स के रूप में स्थापित हो जाना चाहिए। फलस्तीन की ये चीज है कि भाई जी ईस्ट जेरूसलम को फलस्तीन की कैपिटल भी बना दो। वही इस इजराइल कहता है कि हमें चाहिए जेरूसलम। इजराइल का ये कहना है कि इजराइल खुद को एक यहूदी देश मानना चाहता है और कहता है कि भाई अपना हम लोगों को एक अलग से इसके लिए पूरा चाहिए। और वो कह रहे हैं कि भाई जो फलस्तीन के रेफ्यूजीज यहाँ पे आए थे वो फलस्तीन वापस चले जाएं। तो ये सब डिमांड यहाँ पे करनी शुरू। अब हमास कौन है? अब हमास कौन से लोग हैं? हमास जो है वो एक तरीके से मिलिटेंट ग्रुप है। एक हमास जो है वो एक मिलिटेंट ग्रुप का नाम है, इस्लामिक है, गाजा स्ट्रिप के ऊपर है अभी, जो कि फलस्तीन के पास है। तो गाजा स्ट्रिप की फलस्तीन टेरिटरी के ऊपर अभी यहाँ पर जो है हमास का अभी पूरा बोलबाला है, ठीक है। इन्होंने इसराइल के अगेंस्ट पूरा अपना अच्छा खासा इस्तेमाल किया हुआ है और इनके हेडक्वार्टर गाजा सिटी में ही बने हुए हैं। इन्हें कहते हैं हम हमास। इसके अभी जो मेन हेड हैं वो इस्माइल हानिया करके एक पर्सन है, वो है, ठीक है। वहां पर हमास की जो है पॉपुलेशन गाजा स्ट्रिप के अराउंड दो मिलियन फलस्तीन वहां पे रहते हैं और वहीं पर ही जो है बहुत बड़ा ये एक जो वॉर है वो इस तरीके से चल रहा है उस रीजन। ठीक है भाई। तो हमास का जो फुल नेम है वो अराकात अल मुवक्कत इस्लामिया है, मतलब कि इस्लामिक रेसिस्टेंस मूवमेंट के नाम से इनको जाना जाता है। इसके फाउंडर्स, हमास की जो ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन है इसकी फाउंडर्स के नाम में से एक नाम है अहमद यासीन, अब्देल आजिज, ये दो मेन लीडर्स हैं इसके। और ये बहुत पहले की फाउंड हो रखी है 1987 की फाउंड हो रखी है। और ये जो है गाजा सिटी के अराउंड का जो रीजन है वहीं पर ही है। इनकी मेन जो पूरा आइडियोलॉजी है ये फलस्तीन है और ये मुस्लिम में भी सुन्नी मुस्लिम से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन आता है कुछ भी ऐसा तो आपको पता होना चाहिए इनका अपना पार्टी का एक अलग फ्लैग है। इनके साथ में जो है ये हमास के साथ जुड़े हुए हैं Pakistan, Afghanistan, Qatar, Syria, Iran, Algeria. लेकिन इनके अगेंस्ट में कौन है? Israel, Egypt, Jordan, UAE, ये सब। इवन इनको एक जो है USA, UK, Australia, Canada, Israel, Japan ने एक टेररिस्ट ग्रुप के रूप में भी कह दिया है। समझे बात को? तो इस तरीके से ये न्यूज जो है वो हमास के बारे में आपको एग्जैक्टली पता होनी चाहिए। हमास ने अटैक किया, ऐसा कहना है। अक्टूबर सात को हमास ने बहुत बड़ा मिलिट्री ऑपरेशन इसराइल पे अटैक कर दिया, ठीक है, रॉकेट्स लॉन्च कर दिए इसराइल में, land, air, sea, fighter jets Israel के कंट्रोल में जाके सीधा फेंक दी, मिलिट्री की इंस्टॉलेशंस करनी शुरू कर दी और वहाँ पर इतने जबरदस्त हॉस्टेजेस होने लग गए। उनको दिक्कतें जो है वो ऑब्वियसली अगर अटैक होगा तो दिक्कतें तो होनी शुरू हो जाएँगी, है ना। तो हमास जो है उनका ऐसा कहना है कि हम जो है हमने जो ये अटैक किया उसमें हमारी तीन समस्याएँ हैं, मतलब हमने जो ये अटैक किया वो तीन मुद्दों की वजह से अटैक किया। अब उनके तीन डिमांड्स या फिर कह लो या फिर तीन मुद्दे कौन से, फिर उसके बाद इंडिया पे आएँगे कि इंडिया का स्टे क्या है। लेकिन पहले समझते हैं कि इन्होंने अटैक जो किया उसकी तीन डिमांड्स कौन सी है। मैं यहाँ पे आपको समझा रही हूँ। इधर हमास के अटैक की सबसे पहली डिमांड ये है, उन्होंने ऐसा बोला कि जो इसराइल है, क्योंकि इसराइल के अगेंस्ट है ना वो, इसराइल की जो गवर्नमेंट है वो वहाँ पर हम लोगों को वायलेंस कर रही है, ठीक है। अब क्या है, इसराइल की जो सरकार है ना वो West Bengal, sorry West Bank and Jerusalem या येरूसेलम उस रीजन में आकर के क्या करने वाली है, वहाँ पे हम लोगों को वायलेंस क्रिएट करा रही है। पहला उन्होंने ये बोला, ठीक है, इसकी वजह से हम लोग यहाँ पर आ रहे हैं कि हम लोग हम लोग बदले में जवाब दें। उसके बाद दूसरा वो ये बोल रहे हैं कि कल को अरब और इजरायली के बीच में सब ठीक हो गया, नॉर्मल होना शुरू हो गया, तो हम लोगों को अलग से फलस्तीन में जो है जेरूसलम नहीं मिलेगा, अगर ये नॉर्मलाइजेशन की ट्रीटी यहाँ पर चलनी शुरू हो गई तो।
तीसरा वो ये बोल रहे हैं कि जो उस रीजन में ईरान का रीजन है, ईरान के साथ हमारे रिलेशंस को अच्छा नहीं करना है। ये सब प्रॉब्लम्स की वजह से एक हमास ने अटैक किया है, हमास का ऐसा कहना है, ठीक है। तो ये इजराइल के अगेंस्ट पूरी तरीके से जुटे हुए हैं। अब यहाँ पर इंडिया का क्या स्टे है? इंडिया वैसे तो देखो फेवर में है बिल्कुल इसराइल के, यहाँ पे अभी हाल फिलहाल में ट्वीट भी किया गया था पीएमओ की तरफ से। तो इंडिया जो है, पहली बात तो इंडिया जो है वो इसराइल के साथ बिल्कुल एक साथ जुटा हुआ है, ठीक है। और ये भी बोला इंडिया ने कि ये सब जो एक्टिविटीज हो रही है ना, ये कोई आम एक्टिविटीज नहीं है, ये टेररिस्ट अटैक्स वाली एक्टिविटीज है। इंडिया फलस्तीन का सपोर्ट करता है, ठीक है, लेकिन जो वहां पे प्रॉब्लम हो रही है उसका सपोर्ट कर रहा है, लेकिन ये, लेकिन इस बात के लिए ये कह रहा है इंडिया कि भाई इन सब मुद्दों को शांतिपूर्ण तरीके से सॉल्व करो, अगर आप इस तरीके से झगड़ों से सॉल्व करोगे तो हम लोग इसके सपोर्ट में नहीं है। तो इंडिया का ये स्टैंड चल रहा है, ठीक है। और इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर है, उनका भी ऐसा कहना है कि अगर आप अभी सुधरे नहीं, मतलब रोका नहीं आपने हमास ने अटैक, तो हम लोग यहाँ पर आकर के शुरू कर देंगे, आपको भी बोलना, फिर आपके ऊपर पूरी तरीके से फुल अटैक करना शुरू कर देंगे, ऐसा अभी उनकी भी तरफ से न्यूज आई है। तो ये एक अभी टॉप स्टोरी जो है वो चल रही है, हर जगह पे यही टॉप स्टोरी चल रही है। हमास कौन है, इन्होंने अटैक क्यों कर दिया, ठीक है। और फिर इसराइल ने भी अटैक करना शुरू कर दिया, क्योंकि पहले हमास ने अटैक शुरू किया था, ठीक है। एक म्यूजिक फेस्टिवल में उन्होंने जो है वो रॉकेट्स वगैरह डालने शुरू कर दिए थे और उतने सारे लोगों के वहां पे जाने चली गई हैं, कुछ उसमें अमेरिकन लोग भी हैं, तो काफी ज्यादा जो है वो न्यूज में रह रही है, ठीक है। असल में हमास जो है ना, ये एक 25 माइल की एक स्ट्रिप है जिसे गाजा स्ट्रिप कहते हैं, वहां पे सबसे ज्यादा ये रहने वाले हैं। इनकी पॉपुलेशन अच्छी खासी है। मुस्लिम ब्रदरहुड के नाम से ये निकल के आए थे और फिर जो है शेख हाँ, अहमद यासीन नाम बताया था ना अभी, उन्होंने इसको स्टार्ट किया, उसके बाद बढ़ते बढ़ते इसको और लोगों ने जुड़ना इससे शुरू हो गए, ठीक है। और इवन मैंने बताया ही आपको, यूनाइटेड स्टेट्स ने इसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया, जिसने बहुत जबरदस्त बॉम्बिंग, किडनैपिंग, रॉकेट्स, एक्सप्लोजिव सारी चीजें करी। और गाजा स्ट्रिप में इलेक्शंस जब भी हुए हैं, हमास वहां पे जीते, ठीक है। तो उस रीजन में हमास का अच्छा खासा रूल रहा है, ठीक है भाई। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो हमास के जो अभी के जो लीडर हैं वो है याह्या सिनवर, अभी फिलहाल के। उसके बाद अभी इन्होंने अटैक वगैरह करना शुरू कर ही दिया है। अब इसका रिजल्ट क्या आता है, किस तरीके से यहाँ पे स्टोरी चलती है, ये सब क्या होगा वो हम लोगों, आप लोगों को मैं बताऊंगी। वहां पे बहुत बुरा हाल चल रहा है। इवन हमारे इंडिया की भी एक एक्ट्रेस थी जो उस वॉर में फंस गई थी, अब तो खैर वो अपने भारत वापस आ गई हैं, लेकिन इस तरीके से जो है समस्याएं देखने को मिली थी उस रीजन में।
आगे इसका जो हल है वो हम लोग क्या सोच सकते हैं, हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर कि भाई पहले तो टू स्टेट सॉल्यूशन अगर चाहते हो तो उसको इम्प्लीमेंट करो, ठीक है। सिर्फ आप फलस्तीन, सिर्फ इसराइल नहीं चल रहा, इसको डिवाइड करने का अगर बात चल रहा है तो उसको एक्शन में लेके आना चाहिए। 2003 में भी ये बोला गया था कि भाई European Union, United State, United Nation ने इसके लिए बारे में बात भी कही थी। डेमोक्रेटिक तरीके से होना चाहिए, नई लीडरशिप जो है फलस्तीन में निकल के आनी चाहिए। ये सॉल्यूशन एक इसका निकाल सकते हैं हम लोग। टाइम आ गया कि इसको हम लोग इसराइल फलस्तीन की जो को अब सॉल्व करने का सोचे। ठीक है भाई, क्लियर हुआ है यहाँ तक सभी लोगों को। अगला आता है भाई, अभी जो है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में आप लोगों को पता है कि बोर्ड्स के एग्जाम होते हैं। बोर्ड के एग्जाम नए करिकुलम के हिसाब से ये बोला गया है कि भाई आप में जो इतना स्ट्रेस आ जाता है कि भाई बोर्ड के एग्जाम का एक ही बार देने होते हैं, इतना स्ट्रेस हो जाता है बच्चों में, वो तो है यार, हम सबने भी फेस किया, बहुत बुरा हाल रहा है, मतलब बहुत नींदें तक चली जाती थी, ऐसा लगता था कि भाई सब पढ़ लो कुछ भी आ सकता है, और बोर्ड में अच्छे मार्क्स नहीं आए तो भाई क्या होगा, क्या मुंह दिखाएंगे, ये वो वो ये, पता नहीं हम लोगों ने कितना कितना क्या क्या चीजें सोची हैं, पता है ना, सभी लोगों ने फेस किया है यार, सभी लोगों ने, है ना, चाहे आप कोई भी स्टेट से बिलोंग करते हो, बोर्ड के एग्जाम आप सबने बहुत मतलब है ऐसे फेस किए कि यार क्या ही करें। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जो है अभी ये आया है ताकि स्टूडेंट्स का जो है मेंटल प्रेशर थोड़ा सा कम किया जा सके और बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी ना देके दो अपॉर्चुनिटी दो। अगर आपने इसमें से, आप कोई भी एग्जाम का अपना अपने हिसाब से अपने मार्क्स को जनरेट करवा सकते हो, आपको जो सही लगते हैं दोनों में से वहां पे आप कर सकते हो। तो एक इस तरीके से इस डमी स्कूल करके कॉन्सेप्ट निकाला है, ठीक है। और साथ ही साथ बहुत से बच्चे चले जाते हैं एग्जाम एग्जाम की तैयारी करने, कोटा चले जाते हैं, कोचिंग सेशंस के लिए चले जाते हैं, फुल टाइम स्कूल नहीं आते, बोर्ड का एग्जाम देते नहीं है, ठीक है। तो बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं। तो इस सब के प्रोसेस में एक नया जो है बोर्ड का दो होने चाहिए साल भर में, वो एक बताया गया है, ठीक है। बाकी गाइडलाइंस तैयार होंगी, गाइडलाइंस जैसे जैसे तैयार होकर के हमारे सामने आएंगी इसको मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी कि इस गाइडलाइंस में जो है वो क्या क्या बातें यहाँ पे बताई गई हैं, है ना। अभी तो फिलहाल यही सब बताया गया है, तो इसको भी मैं जरूर आप लोगों को बताऊंगी कि इस पूरी गाइडलाइंस में क्या तैयारी करके क्या कुछ जो है बताया गया। अगला आता है भाई डिजिटल इंडिया एक्ट। अभी हाल फिलहाल में सरकार ने डिजिटल इंडिया एक्ट को यहाँ पर लेकर के आया ताकि आगे आने वाले डिजिटल इकोसिस्टम के लिए हमारे पास एक तैयारी होनी चाहिए। ये हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने लॉन्च करा है, जिसमें ये बोला गया है कि एक्चुअली में जो आज की तैयारी है वो हम किस तरीके से करने वाले हैं, वो हम लोग यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे आगे आने वाले समय के लिए। एआई आ गया ना, तो एआई के लिए चीजें हो गई, केवाईसी कराते हैं उसके लिए क्या रहेगा, पेनल्टीज क्या रहेंगी, सेफ तरीका क्या है, मतलब हर एक चीज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। इस एक्ट के अंदर हमें जरूरत बिल्कुल थी, जो पुराने एक्ट चल रहे हैं IT act of 2000, इसको रिप्लेस करके नया एक्ट आएगा, जिसमें यही है कि भाई हम लोग डिजिटल रिवॉल्यूशन को आगे लेकर के आएंगे। इंटरनेट यूजर का जो बेस है वो बहुत बढ़ गया है, ऑब्वियसली बात है।
इंटरनेट की रिक्वायरमेंट्स को भी मीट करना है, लेकिन स्कैम्स को भी खत्म करना है। स्कैम हो गया, ट्रोलिंग हो गया, और स्टॉक करना, फ्रॉड करना, ये भी बढ़ गई हैं चीजें, उसको भी रोकना है। लेकिन इसको लाने के लिए वही चैलेंजेस सबसे बड़े हैं कि पहले तो फेक आईडीज खत्म करो सारी, प्रॉपर से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाओ, लिमिटेशन होनी चाहिए हर चीज के ऊपर। कोई रेगुलेशन नहीं, कोई भी रेगुलेशन नहीं है। यो कोई कंटेंट कहाँ से क्या कुछ भी समझ नहीं आता, सब कुछ मिक्सअप हो चुका है। ठीक है, तो सेफ्टी बिल्कुल खत्म हो गई। एआई आने के बाद तो और ज्यादा सेफ्टी खत्म हो चुकी है। मतलब आपको भी पता है कि एआई जब से आया है, मतलब अनडाउटेडली हमारा अच्छा उन्होंने काम किया, मैं ये नहीं बोल रही कि उन्होंने खराब किया है, लेकिन बहुत सारी ऐसी समस्याएं भी देखने को मिली हैं जो प्रॉब्लमेटिक है हमारी, है ना। आप लोगों ने भी खूब सुना होगा, कुछ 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 जो है इधर उधर की चीजें हमें देखने को मिली है, है ना। नेगेटिविटी ज्यादा बढ़ गई है, तो थोड़ा सा उसको रेगुलेट करना देखो मेरे हिसाब से तो बेहद जरूरी है। इन सबको रेगुलेट जब तक नहीं करेंगे बहुत बहुत दिक्कत हो जाएगी, है ना। वही चीज है बस इसके अंदर। ठीक है भाई, तो इसको भी आप लोग एक बार दिमाग में रखिएगा। अगला है प्लास्टिक पॉल्यूशन। अरे यार ये तो बड़ा ही ज्यादा न्यूज में रहता है। प्लास्टिक पॉल्यूशन इतनी खतरनाक चीज हो गई है ना आज के टाइम पे, इतना जबरदस्त। प्लास्टिक पॉल्यूशन के इतने इंसिडेंट बढ़ गए हैं, मतलब अब तो आप लोग जब वहां भी जाते हो ना, क्या कहते हैं, जब हम ये ना किसी रेस्टोरेंट कैफे वगैरह में जाते हैं, तो वहां पर हम लोगों को, मतलब ये तो एक तो हिपोक्रेसी होती है। क्या करते हैं कि हमको वैसे जब एक वो देंगे ना, कुछ हमें ड्रिंक मंगवाई है हमने कुछ पीने के लिए, मोहितो है या कुछ भी, लाइम सोडा कुछ भी हमने मंगवाया, तो उसको हमको एक तो ग्लास में देंगे, ग्लास में ऊपर जो स्ट्रॉ होगी ना वो पेपर की होगी। चलो प्लास्टिक पोल्यूशन बचाने की कोशिश करो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर वही आप पैक करवाओ उसको, तो वो आपको प्लास्टिक के उसमें देंगे डाल के ये। तो ये तो एक हिपोक्रेसी होगी ना, मुझे बड़ी अजीब लगती है। तो मैं सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ कि आप लोगों के साथ होता है क्या ऐसा, मतलब ये लोग इस तरीके से करते हैं ना। तो प्लास्टिक ये इसीलिए किया जाता है क्योंकि प्लास्टिक जो है वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि इतने ज्यादा प्लास्टिक्स को ओशन और रिवर्स में वो बायोडिग्रेडेबल नहीं होते, टन्स ऑफ प्लास्टिक वेस्ट वहां पे फेंका जाता है, तो वो हमारे मरीन इकोसिस्टम को बहुत हार्म करता है। आपको पता है गाय हैं या और मरीन एनिमल जितने भी हैं, अगर वो उसको खाते हैं तो उनके पेट में वो जमा हो जाता है और वो इतना ज्यादा नुकसानदायक हो जाता है उनके लिए। तो ये चीजें जो है वो नुकसान देती हैं, इसलिए सरकार ने ये चीजों के लिए बोला है कि हम लोग इस चीज को पूरी तरीके से स्टॉप यहाँ पर करने वाले हैं। तो वही चीजें यहाँ पर प्लास्टिक पॉल्यूशन भी पूरा।
1907 में ये बात निकल के आई थी, प्लास्टिक की बेकलाइट से बना करके फॉर्मेल्डिहाइड और फिनॉल का मिला करके बनाया जाता है प्लास्टिक। टेलीफोन, कैमरा, रेडियो, ये सब जो है जब धीरे धीरे करके बनना शुरू हुए, फिर उसके बाद वहां से water bottle, straw, plastic, cutlery आजकल भी पूरी वो आती है, laptop, cellphone, drone, aircraft, हर चीज में कुछ ना कुछ प्लास्टिक का इस्तेमाल किया ही जाता है, उसके बिना बनाना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, जितना भी हमारे यहाँ पर चंद्रयान में भी कुछ ना कुछ प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया। तो प्लास्टिक जो है ना एक पॉल्यूशन क्रिएट करता है, क्योंकि प्लास्टिक जो होता है ना वो क्लाइमेट चेंज में बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबल है। साथ ही उसका एक स्मॉल पोर्शन भी अगर हम यहाँ पे करें ना तो भी हमको बहुत फायदा देगा। लेकिन वही है ना कि प्लास्टिक से ग्रीन हाउस गैसेस एमर्ज होती है, जिसकी वजह से हमारा क्लाइमेट चेंज जो है आज के टाइम पे हम लोग देख रहे हैं, गर्मी सर्दी वाला, वो सब इन्हीं की वजह से निकल के आ रही है। और प्लास्टिक सॉइल में जाएगा तो हमारी सॉइल की बिल्कुल हेल्थ खराब कर देगा, मलेरिया, डेंगू जैसी चीजें लेकर के आ जाता है। तो प्लास्टिक और प्लास्टिक से बनी हुई चीजें हमारे जब एनवायरनमेंट में मिल जाती हैं, घुल जाती हैं, पानी में चली जाती हैं, तो वो वहां पर उनकी सफोकेशन और डेथ का सबसे बड़ा कारण बनता है। हमारे जो जो बैग्स भी होते हैं ना, बोला जाता है जूट के बैग्स इस्तेमाल करो, आपने देखा होगा जूट के बैग्स भी होते हैं, तो वो भी सही रहता है। क्योंकि क्या होता है कि अगर आप जो है प्लास्टिक जो है फेंक दोगे तो वो जो जो एनिमल्स होते हैं, जो हमारे पशु लोग हैं, ये पशु यहाँ पर जब उसको खाते हैं तो उनकी वजह से उनके गले में वो अटक जाता है, जिसकी वजह से चोकिंग हो जाती है, दम घुटता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो हमें बहुत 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 कम यहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए। पेपर का इस्तेमाल करो, बायोडिग्रेडेबल होता है, ठीक है। सीधा पानी में बहा दिया जाता है, पानी में बहाने की वजह से कोई ना कोई समस्या उसमें आती है। इसका आज तक भी हमारे पास मैनेजमेंट नहीं आया है। हाँ, हालांकि इस पे एक आधा मैनेजमेंट यहाँ पे ये बोला गया था कि जूट बैग्स का इस्तेमाल करो, अच्छी बात है, पेपर बैग का इस्तेमाल करो। I do use that, I do paper bags बहुत ज्यादा। हमने हमारे एरिया में बहुत ज्यादा पेपर बैग्स का इस्तेमाल है। हाँ, जूट बैग्स का इस्तेमाल आज उतना नहीं होता है, लेकिन हाँ जिस एरिया में होता है आप करिए, बिल्कुल इस्तेमाल करिए वहां पर। अब केवीआईसी है, केवीआईसी ने अपना एक मिशन लॉन्च किया, प्रोजेक्ट रीप्लान। रीप्लान मतलब रिड्यूसिंग प्लास्टिक इन नेचर। तो ये इन्होंने स्टार्ट करा केवीआईसी। केवीआईसी जो है वो अलग से मुंबई में इसके हेडक्वार्टर्स लोकेटेड है, ठीक है, अपना काम करती है। हमारे जितने भी फूड और वाटर की चीजें हैं वो हम जार में स्टोर करें, प्लास्टिक बैग को रीयूज करने की कोशिश कोशिश करें। इवन ये भी बोला गया था ना कि प्लास्टिक की जो थैलियां उसको इस्तेमाल करना बंद करो। लागू तो करा इन्होंने, पर इसको बहुत ध्यान तो दिया नहीं, जून से लागू करना था, ठीक है, लेकिन वही है ना, दो दिन लागू हुआ सिर्फ ये चीज, आपको पता है दो दिन भी लागू नहीं हुई। दो दिन तो मैंने देखा कि भाई अकेडमीज वगैरह में बंद कर दिया, स्कूल्स में बंद कर दिया। उसके बाद दो दिन के बाद क्या करें, दो दिन के बाद क्या प्लास्टिक यूज नहीं कर रहे लोग? क्यों नहीं कर रहे भाई, कर रहे हैं लोग, आज भी कर रहे हैं। स्कूल कॉलेजेस में जो डिस्पोजेबल प्ले वो होती है ना, जो उनको वो पानी पीने के लिए दिया जाता है, है ना, जैसे वाटर कूलर लगा दे नीचे पानी पीने के लिए जो ग्लास होते हैं वो प्लास्टिक के ही तो होते हैं, तो उसको ऑल्टरनेटिव निकालना चाहिए ना, दूसरे कप्स आते हैं वो इस्तेमाल करो। तो ये सब चीजें करने की जरूरत है जो कि अभी तक नहीं की गई है, समझे बात को? तो वही है, ये सब आपने भी फेस जरूर किया होगा, है ना। आप सभी, मैं बिल्कुल रियल लाइफ एग्जाम्पल दे रही हूँ, आप सबने भी इस्तेमाल किया। बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन करके स्टार्ट किया गया है एनवायरमेंट डे में, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज ने इसके ऊपर बात करी है। प्लास्टिक की मैनेजमेंट इंडस्ट्री स्टार्ट किया है। इंडिया में इतना जबरदस्त वेस्ट निकल के आता रहा है, इसके लिए फ्रेमवर्क तैयार भी किया गया था। इंडिया में भी प्लास्टिक वेस्ट आप देख सकते हो, हमारी बताया उन्होंने कि छब्बीस हजार टन जो है प्लास्टिक एवरीडे निकल के आता है और अनकलेक्ट रह जाता है उसमें से आधे से ज्यादा तो, ठीक है। और अनप्लास्टिक जो रह जाता है ना, वो यहाँ पर हम लोगों को रीयूज करने की जरूरत है, अनप्लास्टिक जो है ऐसा वेस्ट भी, ठीक है। तो ये यही सब चीजें हैं। वेस्टफुल जो प्रोडक्ट्स हैं उनको एलिमिनेट करो और जो भी उसमें से यूज कर सकते हो वो यूज करो। सर्कुलर इकोनॉमी लेके और रीयूज और रिसाइकिल, तीन आर आपने पढ़े, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकिल, उन सबको हम लोगों को इसको इम्प्लीमेंट करवाने की जरूरत है। अगला भाई एशियाटिक वाइल्ड डॉग और टाइगर, एशियाटिक वाइल्ड है लेकिन डॉग और टाइगर, इन्हें जो है एक साथ बोला जाता है एशियाटिक वाइल्ड डॉग, जिनको कहते हैं ढोल्स, ढोल कहते हैं। ये मानस नेशनल पार्क में देखे गए हैं। तो ऐसा बोला गया है कि यहाँ पर जितने भी ये जंगली डॉग्स हैं, एशियाटिक ढोल जिन्हें कहते हैं, वो अपनी तेंदुओं के साथ जो है सबसे ज्यादा एक तरीके से घुल मिल करके रह लेते हैं। ऐसा एक स्टडी आई है मानस में। मानस नेशनल पार्क असम में है। असम के अंदर total number of national park seven है। पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के बाद अंडमान निकोबार में है नाइन, मध्य प्रदेश में इलेवन, उसके बाद आते हैं असम में सेवन, उसके बाद सिक्स फाइव फोर बहुत जगह पे है। यूपी में और बिहार में कौन सा है? यूपी में है दुधवा और बिहार में कौन सा है? वाल्मीकि। तो आसाम के सात नेशनल पार्क रट के जाइएगा, पता होनी चाहिए। तो मानस नेशनल पार्क में इस चीज की खबर जो है वो देखने को मिली है। तो उसी की न्यूज है कि वो वहां पर साथ में रहते हुए देखे गए हैं और ये बोला गया कि हो सकता है कि अ, खतरे की जांच हम यहाँ पे देखना चाह रहे हैं कि अगर ये साथ में रह रही हैं इनकी पॉपुलेशन कितनी है और कितना साथ में ये रह सकते हैं, क्योंकि दो स्पीशीज का साथ में रहना एक ही जगह पर, ठीक है, विरोधी सहसंबंध वाली चीजें बात में रहकर कि एक, एक ना इस पे देखा गया कि क्या इसमें हो सकता है। अगर मैं ढोल की बात करूं, एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स की बात करूं, तो इंडिया में ये सबसे ज्यादा कहाँ मिलते हैं? इंडिया में तीन तरीके के होते हैं जो कि बहुत सारे ग्रुप्स में रहते हैं और साथ ही साथ ये आपको सबसे ज्यादा मिलेंगे पहाड़ों वाले रीजन में, या आपको मलायन इंडिया में कम है, अल्टाई माउंटेन्स चाइना वाले मंचूरिया रीजन में है। अच्छा, ये मंचूरिया जो है ना, ये मंचूरियन मत पढ़ लेना, ये चाइना में मंचूरिया जगह का नाम है। वो बात अलग है, हम लोग तो उसको खाते भी हैं, वो लोग भी खाते हैं, मतलब वहां पे भी खाते हैं इस चीज को। तो वहीं से तो आया है ये सारे नूडल्स और ये चाइनीज आइटम सारी, वहीं से तो निकल के हमने खानी शुरू करी है।
तो ढोल जो है ये अभी न्यूज में चल रहे हैं और एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स के रूप में इनको भारत में अच्छे से जाना जाता है और इंडिया में ये आपको मिलेंगे कुछ रीजन में, कुछ कुछ रीजन में है ये, और इनका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो एंडेंजर्ड के रूप में कहा जाता है। ठीक है, तो हो सकता है कि यूपीएससी या कोई भी और एग्जाम वाले ढोल्स के ऊपर स्पेशली कुछ ना कुछ यहाँ पे पूछ ले। ठीक है, तो ढोल्स जो है ये ग्रुप्स में रहते हैं, उनको क्लैंस बोला जाता है, ये बातें भी आपको दिमाग में रखनी है। या पढ़ सकते हो। बाकी यहाँ पर 40 मेंबर मिलकर के बीच में रहते हैं, उन्हें क्लैंस बोला जाता है। 1972 वाइल्ड लाइफ में इनको प्रोटेक्ट किया गया है। इनके लिए इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क विशाखापट्टनम में अलग से है यहाँ पर। ठीक है, और ये सबसे ज्यादा आपको उसी रीजन में मिलेंगे, एक तो वेस्टर्न घाट्स, वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट दोनों में मिलेंगे और कुछ माउंटेन रीजन में मिला करेंगे। ठीक है, थोड़ा रेड कलर के फॉक्स की तरह दिखते हैं, इनकी पिक्चर एक बार गूगल पे जरूर देखना। India, Pakistan, North Korea, Tibet, China, इन सब रीजन में मिलते हैं। ठीक है भाई, तो ये थे इनके बारे में फैक्ट्स, इनको भी दिमाग में रखिएगा। बढ़ते हैं हमारे लास्ट आर्टिकल की तरफ। क्लाइमेट चेंज की वजह से ये रिपोर्ट निकाल करके आई है कि 5 में से 2 ऐसे एम्फीबियंस है जिनको खतरा हो सकता है, और एम्फीबियंस जो है काफी सारे ऐसे हैं जिनकी रिस्क के ऊपर बात कही गई है। ठीक है, तो ये स्टडी पूरी है, छोटा सा आर्टिकल है, इसमें कुछ बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना आपको, मैं सिंपल एक्सप्लेन कर रही हूँ आपको। हैबिटेट उनका वल्नरेबल कहा गया, इसकी रीडिंग आप कर सकते हो। बाकी थोड़ा सा ये आपको पता होना चाहिए, इस बार इस आर्टिकल को आप लोग अलग से कुछ नहीं पढ़ोगे, जो बताया जा रहा है उसमें ये पढ़ना और कुछ नहीं पढ़ना। सिंपल सिंपल सा पूछा जाता है इसके ऊपर। एम्फीबियंस वो होते हैं जो पानी और लैंड दोनों पे रह सकते हैं, इतना बात रखना है, और इनकी बैकबोन होती है, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स वो होते हैं जिनकी बैकबोन जो है वो होती है, उन्हें वर्टिब्रेट्स के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आपको एम्फीबियंस के बारे में ये छोटी सी इंफॉर्मेशन याद रखनी है। बाकी देखो ये सब नहीं पढ़ना, ये सब ना बहुत डिटेलिंग में और वो सब हो गया, या आप खुद से रीड करना चाहो कर लो, बट मेरा सजेशन यही है कि इस वाले को रीड करने की कोई नीड नहीं है डिटेल में, बिकॉज उसमें से इतना ज्यादा सवाल आपसे नहीं पूछे जाने वाले। बेसिक बेसिक बात को पढ़ना है सिर्फ कि ये ऐसे होते हैं एम्फीबियंस, उनकी कंजर्वेशन की बात चल रही है और इनके आगे कंजर्व करने के लिए भी एक्शन प्लान तैयार किया जाएगा क्लाइमेट क्राइसिस को रोकने के लिए। इसको आपको अलग से एक्स्ट्रा रीड नहीं, नहीं करना है। ठीक है भाई। हाँ, ये आ सकता है एक क्वेश्चन, ये वाला जो मैंने यहाँ पे रखा है, क्योंकि इससे there is a high chance कि कोई ना कोई क्वेश्चन बनेगा। अभी हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट आई थी ना 2023 की, इंडिया की एजिंग रिपोर्ट।
कि भाई एजिंग जो पॉपुलेशन है वो कितनी ज्यादा चल रही है इंडिया के अंदर, किसकी एज कितनी है और कितना उसका प्रॉब्लम चल रहा है, उसके ऊपर ये चीज निकाली गई है। तो वही एक पूरा आंसर है इसके अंदर, ये आप पूरा रीड कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि एजिंग रिपोर्ट मैंने आपको पिछली पहले हमारी क्लासेस में कवर करवाई है। अब एजिंग रिपोर्ट मैंने कवर कराई है तो there is a chance कि एजिंग रिपोर्ट पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सवाल बन सकता है, क्योंकि टॉपिक ही ऐसा है। तो इसको एक बार देख लेते हैं कि इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है। इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है कि जो जो हमारी यूएन की रिपोर्ट है वो ये बोल रही है कि 279% ग्रोथ हो जाएगी इतने आले सालों में, मतलब एज वाली जो बूढ़े लोगों की पॉपुलेशन इतनी बढ़ जाएगी। बिल्कुल सही बात है, ऐसा रिपोर्ट में मैंने पढ़ाया था आपको। अगला कह रहा है कि 2050 तक 30% जो है पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन का 30% केवल इंडिया की पॉपुलेशन होगी। तो देखिए भाई ऐसा नहीं है, हाँ है, इंडिया की है, पर वो 20% है। 30 की जगह 20 याद कर लो। पूरे वर्ल्ड की जितनी भी पॉपुलेशन होगी बूढ़े लोगों की, उसमें से 20% इंडिया रहेंगे और हमारी जनरेशन होगी यार, हम ही बूढ़े होने वाले हैं सब। इसके बाद 2050 तक अपन लोग ही सबसे ज्यादा बूढ़े होंगे। तो ये हमारे ही बारे में बात हो रही है, इसको याद कर लेना, 20% बोला गया हमारे लिए, ठीक है। और तीसरी स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, और ये बोला गया कि भाई इंडिया जितने भी यहाँ पर लोग होंगे बूढ़े, उनमें से 40% के बाद बहुत कम वेल्थ होगी, गरीब संपत्ति वर्ग में आएँगे, और 18% ऐसे होंगे जिनकी कोई इनकम ही नहीं होगी, ऐसा बोला गया। बहुत खराब लग रहा है सुन करके पढ़ करके, बट वही है, ऐसा ही बोला गया है। तो आपको मैंने पहले भी बताया था कि भाई हमारी बात हो रही है, बहुत बुरा लग रहा है सोच सोच करके कि आगे का फ्यूचर क्या होने वाला है। सेविंग करनी शुरू कर दो सभी लोग जरा, आगे का फ्यूचर बड़ा वो लग रहा है यूएन की रिपोर्ट के हिसाब से, बूढ़ेपन में कोई नहीं होगा मदद करने वाला। तो भाई इसमें फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट ठीक है, आप इसमें रीड कर सकते हो इसकी ऑप्शंस को भी। फर्स्ट ठीक लिखा है, सेकंड वाली में क्या मिस्टेक है, ट्वेंटी परसेंट रहेगा, ठीक है, थर्ड ठीक लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं भाई। वो कह रहा है कि अभी हाल फिलहाल में जो है एक युवा कार्यकर्ता ने यूरोपियन न्यायालय में बत्तीस सरकारों पर यहाँ पर जो मुकदमा चलाया है उसके बारे में पूछा गया है, ठीक है, बत्तीस सरकारों के ऊपर जो है। तो भाई इसके अंदर ये है कि इसमें फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है कि छह जो यंग पोर्चुगीज थे उन्होंने 11 से 24 केस में जो है वो केस यहाँ पे किया था, और उन्होंने ये बोला है केस में कि भाई जो गवर्नमेंट है ना वो पेरिस अग्रीमेंट को, जो पेरिस अग्रीमेंट 2015 में हुआ था जिसमें टारगेट था कि ग्लोबल वार्मिंग को 1.5 डिग्री सेल्सियस से आगे बढ़ने नहीं देंगे, तो यहाँ पर वो बोला जा रहा है कि सरकार एक्शन नहीं ले रही है, एक्सीडिंग नहीं है, ऐसा कुछ नहीं बोला उन्होंने। उन्होंने बोला है, उन्होंने एक्सीडिंग के लिए नहीं बोला कि आप समझौते को पार कर रहे हो, आप उसको ब-, उसकी लिमिट बढ़ा रहे हो, नहीं, उन्होंने ये बोला कि सरकार एक्शन ही नहीं ले रही है। सरकार जो एक्शन ले रही है ना वो इनसफिशिएंट है, हमारे लिए पर्याप्त नहीं है वो एक्शन। उन्होंने ये केस करा है। अगर ये केस सक्सेसफुल हो जाता है आगे चल के, तो ये केसेस जो है वो सरकार, जिन जिन सरकारों के ऊपर उन्होंने केस करा है उन सब पे ये चीज बाधा हो जाएगी कि आपको ये मानना ही मानना है। तो ये सही है वन एंड थ्री स्टेटमेंट, इसमें से ये वाली स्टेटमेंट गलत है, एक्सीडिंग नहीं बोला उन्होंने ऐसा कुछ, समझे भाई। तो ये केस के बारे में अलग से एक याद में रखिएगा, मैंने बहुत ढूंढ के क्वेश्चन निकाला आप लोगों के लिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन निकाला है ये वाला, तो ये आप लोगों को दिमाग में रखना है। केस पढ़ लो इस पूरे को, ये वाला भी रीड कर लो एक बार, ये रही, आप इसको भी एक बार रीड कर सकते हो, ठीक है। ये आप लोगों को याद रखना है। बत्तीस कंट्री को दिया है, सितंबर में किया था ये, सत्ताईस सितंबर को बत्तीस कंट्री के ऊपर European court of human rights में जो है केस डाल दिया उन्होंने जबरदस्त। यहाँ पर तीस बत्तीस कंट्रीज का यहाँ पर शुरू हुआ, बाईस जजेस के सामने बात शुरू हुई, करते करते ये केस आगे बढ़ता गया। अभी केस सक्सेसफुल अगर हो गया तो पता चलेगा इसमें कि क्या सोल्यूशन निकलता है इसका, ठीक है। आज का हमारा क्वेश्चन है जो पीपल ऑफ इंडिया पीओआई जो होते हैं और ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे के ऊपर जो यहाँ पर केस हुआ है उसके ऊपर आपको बताना है IPR, intellectual property right, integrity, sustainability के अगेंस्ट यहाँ पर क्या जो है आप इस बारे में सोचते हैं, उसको क्रिटिकली एनालाइज करना है। ये एथिक्स का क्वेश्चन है, तो आपको एथिक्स के हिसाब से दिमाग में रखना है कि ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे और साथ ही साथ पीपल ऑफ इंडिया जो ये केस निकल के आया है, ठीक है। ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे एक स्टोरी टेलिंग प्लेटफॉर्म है, पता है ना इसके बारे में कि भाई यहाँ पर जो ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे एक प्लेटफॉर्म जो है उन्होंने दिल्ली हाईकोर्ट में जाकर के इस केस को कर दिया कि जो पीपल ऑफ इंडिया है, ये जो एक प्लेटफॉर्म है, इन्होंने इनका कंटेंट को कॉपी किया है, ठीक है, और अपना प्लेटफॉर्म यहाँ पे तैयार किया है। तो ये एक केस निकल के सितंबर में आया था, मैंने अपनी पिछली वीडियोस में इसको कवर किया था। तो इन्होंने यहाँ पर केस कर दिया कि भाई इन्होंने अपना एक प्लेटफॉर्म जो है हमारा कॉपीराइट का इशू किया है, कॉपीराइट के ऊपर। तो कॉपीराइट के ऊपर आपको लिखना है आईपीआर, वही कॉपीराइट का इशू होता है यहाँ पर, क्योंकि दोनों यहाँ पर स्टोरी टेलिंग है। स्टोरी सब कभी-कभी ऐसी होती है कि आप शेयर करते हो यूट्यूब पर, रील्स पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे। तो ये एक प्लेटफॉर्म के रूप में है जो कि स्टार्ट किया गया था न्यूयॉर्क से शुरू, न्यूयॉर्क था ना ह्यूमंस ऑफ न्यूयॉर्क, ऐसे ही ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे करके निकाला गया। तो वहां से जो है वो केस जो है वो काफी ज्यादा निकल के आया। तो इसके बारे में आप लोगों को कंप्लीट स्टडी करना है और इसके ऊपर एक आंसर जो है वो तैयार करना है।
ठीक है भाई, यहाँ तक तैयारी कीजिएगा, बाकी मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद। ऐसे ही पढ़ते रहिए, वीडियोस टाइम पे मिलती रहेंगी आपको, अपनी तैयारी को मत छोड़िएगा।